पार्ट टेन की स्टार्टिंग होती है और यूयू को लग रहा था बेली की हालात उसकी वजह से ऐसी हुई है और यूयू ठान लेती है कि वो बेली को रीपे करके ही रहेगी और इसी तरह सुबह हो जाती है और तब जाकर बेली की आंखें खुलती है और वो अपने बगल में यूयू को देखता है और उसकी फ़िक्र करने लगता है। तभी वहाँ ताव आकर यूयू को बताती है, बाहर वेन उसका इंतज़ार कर रहा है बहुत सारे स्नैक्स के साथ। तो ये सुन यूयू वेन के पास जाने लगती है, मगर बेली बीमार होने का नाटक शुरू कर देता है और यूयू को भी स्टार्टिंग में लगता है बेली की तबीयत सच में बिगड़ गई है, लेकिन फिर वो जल्दी समझ जाती है बेली नाटक कर रहा है और यूयू बोलती है, वेन ने मेरी बहुत मदद की है, एटलीस्ट मुझे उसका शुक्रिया अदा तो करने दो, मैं उसे इतना रूड नहीं हो सकती। तो ये सुन बेली मान जाता है और अब यूयू वेन के पास आ जाती है, जहां वेन बोलता है, मुझे तुम्हारे फादर के बारे में पता चला, मैं जानता हूँ बेली को ना बता के तुमने बिल्कुल सही किया, लेकिन एटलीस्ट मुझे तो बताना चाहिए था ना, और तुम उस मर्डरर बेली से डरना मत, मैं तुम्हें अब से प्रोटेक्ट करूंगा। लेकिन हमारी यूयू उसे समझाने की कोशिश में लग जाती है कि जैसा वो बेली के बारे में सोच रहा है वो वैसा बिल्कुल भी नहीं है। और तभी वहाँ बेली आ जाता है, जिसे देखते ही वेन उसे सुनाना शुरू कर देता है और अब दोनों लड़के यूयू को अपने पास करने के लिए तानने लगते हैं और इन दोनों की जलसी में पिसा बेचारी यूयू रही थी, जो कि वहां से जान बचा के भाग जाती है। लेकिन वेन बोलता है, मैं इतनी जल्दी यूयू को नहीं छोड़ने वाला, ये बात याद रखना। और अब हम तियाने और बेली को एक साथ देखते हैं, जहां बेली की फिक्र यूयू के तरफ इतना देखते हुए तियाने बेली को टीस करना चालू कर देता है और वहां बिहान आती है, जिसे देख बेली बीमार होने का नाटक बंद कर देता है। लेकिन वहां फिर यूयू भी आ जाती है, जिसे देखते ही वो बीमार होने का नाटक अज्ञान चालू कर देता है। और ये सब देखने में तियाने को बड़ा मजा आ रहा था और बेचारी बिहान बुरा मानकर वहां से चली जाती है और बेली मेडिसिन लेने के बाद यूयू को किस कर देता है, जिसे यूयू हैरान रह जाती है और वहां से भाग जाती है। और इधर जाकर यूयू ब्लश कर रही थी, तो ये देख ताओ को लगने लगता है यूयू को बेली में क्रश आ गया है। और अब यूयू जो भी काम कर रही थी उसे बस वो किस वाला इंसिडेंस याद आ रहा था, जिसे याद कर वो सोचती है कहीं मुझे बेली से प्यार तो नहीं हो गया है ना। और इधर तियाने मिस्टर हुआंग और उसके असिस्टेंट को डरा रहा था कि वो उन दोनों के प्राइवेट पार्ट ही कटवा के हटवा देगा। और अब बेली मिस्टर हुआंग को मारने के लिए आगे बढ़ता है तो मिस्टर हुआंग बोलने लगते हैं, वो थोड़ी बॉस है, बॉस तो उसका असिस्टेंट है। और ये सब देख असिस्टेंट को गुस्सा आ जाता है और वो मिस्टर हुआंग का भांडा खोल देता है ये बोलकर कि उन्होंने यूयू को 25 बार मारा था। और ये सुनते ही बेली मिस्टर हुआंग को कोड़े से मारना शुरू कर देता है। और अब वेन भी आता है मिस्टर हुआंग और उसके असिस्टेंट को सबक सिखाने के लिए। लेकिन बेली उसे ये सब करने से साफ मना कर देता है बिकॉज उसका कहना था बीवी उसकी है तो हर चीज़ वही करेगा। तो वेन बोलता है तुम लोग का डिवोर्स हो गया है और इस बार मैं गिव अप नहीं करने वाला हूँ। और इधर यूयू अपने रूम में अंधेरे में बैठी हुई थी जहाँ उसे डर लग रहा था बिकॉज जब उसे किडनैप किया गया था तब भी वो अंधेरे में ही थी। और अब यूयू बाहर आकर देखती है बेली उसका इंतज़ार कर रहा था, जो देख वो ब्लश करने लगती है और वो अगेन सोच में पड़ जाती है कि उनसे प्यार तो नहीं हो गया है ना। और अब हम लोग नेक्स्ट मॉर्निंग का सीन देखते हैं जहाँ ताओ और यूयू पूरी रात सोए नहीं थे, जिस वजह से दोनों की आंखें सूज गई थी। और वो ताओ को बोलती है मेरी एक फ्रेंड जो अभी एक लड़के से मिली है और वो लड़का काफ़ी खड़ूस है, लेकिन वो मेरी दोस्त के साथ अच्छे से बिहेव करता है और सबसे बड़ी बात कि उसने मेरी फ्रेंड को किस किया है। और जब मेरी फ्रेंड उस लड़के को देखती है तो उसका दिल धड़कने लगता है और जब वो उसे नहीं देखती तो उसे उसकी बहुत याद आने लगती है। तो तुम्हें क्या लगता है मेरी दोस्त को उस लड़के से प्यार हो गया है? तो ताओ बोलती है असली बात तो ये है कि आपकी जो फ्रेंड है वो कोई और नहीं बल्कि आप खुद हो। और अब यू यू सब कुछ जानने के लिए यहाँ से भागने का सोचती है, लेकिन ताओ उसे इसके बारे में बेली को बताने को बोलती है, लेकिन यू यू मना कर देती है। और इधर तियाने बेली को बताता है मिस यू यू कहीं भाग गई है और इस बार वो ताओ को भी लेकर गई है। और ये सुन बेली टेंशन में आ जाता है। और हम देख पाते हैं टेबल में एक लेटर था जो कि बेली के लिए होगा, लेकिन वो टेबल से नीचे गिर जाता है, जिस वजह से बेली का ध्यान उसमें नहीं जाता। और इधर बिहान खुश थी बिकॉज उसे भी यूयू के भागने वाली न्यूज़ मिल गई थी। और इधर जियान को भी पता चलता है यूयू भाग गई है, तो वो बोलता है मुझे पता है वो इंसान को ज़रूर छोड़कर चली जाएगी जिसने उसके फादर को मारा है। और बटलर उसे बताता है वेन यूयू को ढूंढने के लिए गया है, जो सुन जियान को गुस्सा आने लगता है कि उसका वेन यूयू के चक्कर में क्यों पड़ रहा है। और इधर तियाने और बेली यूयू को ढूंढते हुए उसके नए अड्डे पहुंच जाते हैं, जहां बेली यूयू से पूछता है बिना कुछ बोले तुमने मेरा मेंशन क्यों छोड़ दिया, मैंने कुछ गलत कर दिया था क्या? तो यूयू से बताती है उसने तो एक लेटर उसके लिए रखा था, लेकिन बेली को उस लेटर के बारे में कुछ पता नहीं था। तो यूयू बोलती है कास्ले ने मुझे फॉर्चून शॉप दे दी है और आपके मेंशन से ये बहुत दूर पड़ता है, इसलिए मुझे अपना काम संभालने के लिए यहाँ मूव ऑन करना पड़ा। और ये सब सुन बेली यूयू के क्लोज जाने लगता है और यूयू अपने आंखों को बंद कर अपना मुंह आगे कर देती है, बट बेली उसे किस नहीं करता। और यूयू शर्माने के चक्कर में उसे शॉप से बाहर कर देती है। और अब पूरे दिन बेली बस यूयू के फिक्र में लगा पड़ा था कि वो अकेले कैसे रहेगी, सब कुछ कैसे मैनेज करेगी। और फिर हम बेली को यूयू के शॉप में एक जगह छुपे हुए देखते हैं, जहां यूयू के पास वेन आता है। और वेन की बातें सुनकर बेली को बड़ा गुस्सा आ रहा था और इस बात का आइडिया यूयू को भी था, बिकॉज उसे ऑलरेडी पता था बेली उसके शॉप के कैबिनेट में छुपा हुआ है। और अब वेन को कैबिनेट से आवाज़ आने लगती है तो वो चेक करने के लिए जाने लगता है, मगर यूयू ये बहाना देती है कि कैबिनेट में बिल्ली है, जो सुन बेली को भी बिल्ली की आवाज़ निकालनी पड़ती है। और अब वेन यूयू को दिखाता है, उसने उसके शॉप के बाहर फ्लावर्स लगा दिए हैं सिर्फ उसके लिए। और ये देख यूयू खुश थी और अब वो कैबिनेट के पास आती है, जहाँ उसके आते ही बेली उसे अपने क्लोज कर लेता है और यूयू शर्मा के वहाँ से भग जाती है। और अब तो ताओ बेचारी परेशान हो गई थी यूयू के ब्लश से। और अब ताओ और यूयू मिलकर प्यार वाली परेशानी का हल निकालने लगते हैं। और तभी वहाँ जियान का बटलर आता है एक बॉक्स लेकर और इस बार उस बॉक्स में दो एप्पल थे जो लेकर यूयू डायरेक्ट जियान के पास आ जाती है और उसे साफ बोल देती है अब वो बेली के ऊपर नज़र नहीं रख सकती। तो जियान बोलता है मैंने कब बोला तुम उस पर नज़र रखो, और मैंने ये दो एप्पल इसलिए भेजा बिकॉज एक एप्पल तुम और दूसरा बेली है, और अब मैं ये चाहता हूँ कि तुम दोनों एक दूसरे के प्यार में पड़ जाओ और मेरी यही विश है, और अब से तुम दूसरे मर्दों से दूर रहोगी बिकॉज तुम्हारी शादी हो चुकी है और ख़ासकर तुमने वेन से दूर रहना है। और इसके लिए यूयू मान जाती है। और अब नेक्स्ट डे यूयू और बाकी सभी लोग देखते हैं बेली ने धुआं फैला रखा था बिकॉज वो खाना बना रहा था। और अब तो यूयू को लग रहा था अगर ऐसे ही बेली यहाँ रहा तो उसका पूरा घर जल जाएगा। और अब बेली अपना जला हुआ खाना पेश करता है जिसे यूयू बिल्कुल भी नहीं खाना चाहती थी। और अब नेक्स्ट सीन में वेन यूयू के घर आता है, जहाँ वो देखता है बेली ने उसके सारे फ्लावर्स हटवा दिए थे, जो देख उसे बड़ा गुस्सा आ रहा था। और अब दोनों लड़कों में बातों की लड़ाई होने लगती है और वेन तो साफ बोल देता है वो अपनी पूरी कोशिश करेगा यूयू को इम्प्रेस करने के लिए। और दिक्कत भी क्या है, वो दोनों ही सिंगल है। और अब यूयू इन दोनों के साथ मार्केट आ जाती है, जहां ये दोनों ही यहाँ ऐसा दिखाना चाह रहे थे कि मैं ज़्यादा यूयू को जानता हूँ तो मैं ज़्यादा जानता हूँ, और इस चीज़ से यूयू परेशान हो गई थी। और एट दी एंड वो इन दोनों को पूरा सुना देती और तभी बेली से भूल से एक बच्चे को चोट लग जाती है और वो बच्चा रोने लग जाता है। तो बेली उसे चुप कराने की कोशिश में लग जाता है, बट वो बच्चा चुप हो ही नहीं रहा था। बट तभी वहाँ यूयू आकर उसकी मदद करती है उस बच्चे को चुप कराने में। और अब यूयू इन दोनों से पीछा छुड़ाते हुए अपने घर के अंदर चली जाती है और ये दोनों अभी भी बस लड़े ही जा रहे थे। और अब आधी रात में बेली और त्याने यूयू के घर के अंदर जम करके आ जाते हैं, लेकिन ताओ वहीं आकर उनसे सवाल जवाब करने लगती है। बट ताओ का दिमाग घुटनों में था, इसलिए वो कुछ भी समझ नहीं पाती ये लोग पीछे के दीवार से जम करके क्यों आए हैं। और इधर बेली यूयू के साथ था, जहां उसकी चाय भी ख़त्म हो चुकी थी। तो यूयू उसे यहाँ से जाने को बोलती है, तो बेली ये बहाना देने लगता है कि बारिश होने वाली है, जो सुनते ही यूयू वेन के फिक्र में बाहर जाने लगती है। और इससे भी बेली जेलस हो जाता है और इस बात को एक्सेप्ट कर लेता है कि बाहर बारिश नहीं हो रही। और अब यूयू इसके लिए मान जाती है कि बेली उसके साथ एक बेड में सो सकता है, लेकिन त्याने तभी दूसरा बेड लेकर आ जाता है, जिससे बेली को गुस्सा आ जाता है और वो त्याने के ऊपर गुस्सा करके वहां से चला जाता है। और इधर बीहान को लग रहा था बेली अब उसके प्यार में है, जो कि उसकी बहुत बड़ी गलत फहमी थी। और अब नेक्स्ट मॉर्निंग बेली नए नए कपड़े ट्राई कर रहा था, जिससे वो यूयू को इम्प्रेस कर सके। और अब बिहान नाश्ता लेकर बेली के पास आ रही थी और अब वो देखती है कि बेली दाढ़ी बना रहा था, जो देख वो हैरान हो जाती है और अपने रूम आकर अपनी सर्वेंट को बोलती है मुझे लगता है मुझे एक बड़े सीक्रेट के बारे में पता चल गया है। और इधर यूयू के पास वो लड़कियां आ गई थी काम मांगने के लिए, जिन्हें यूयू के साथ किडनैप कर लिया गया था। लेकिन यूयू सोच रही थी वो इतने लोगों को कैसे खिलाएगी, बिकॉज अभी तो उस इंसिडेंट के बाद से एक भी कस्टमर यहाँ नहीं आ रहे हैं। लेकिन फिर भी वो इन दोनों को रखने के लिए मान जाती है, बट वो लोग बताती है बाहर और भी लड़कियां हैं, जो सुन यूयू परेशानी में आ जाती है। और अब बेली और वेन यूयू के शॉप आते हैं, जहां ताओ उन दोनों को यूयू की परेशानी के बारे में बताती है। और अब वेन यूयू की मदद करने के लिए मैडम दे से मदद मांगने के लिए आता है, बट मैडम दे का कहना था यूयू बहुत स्मार्ट लड़की है, वो अपना रास्ता खुद ढूंढ लेगी और वो अगर इस बार उसकी मदद कर दे तो क्या बार बार ऐसे थोड़ी चलता रहेगा। और इधर यूयू बहुत परेशान थी, जहां उसके पास बेली आता है, मगर यूयू उससे हेल्प लेने से मना कर देती है, बट बेली उसे समझाता है तो वो मान जाती है। और अब ये दोनों टेरेस में आ जाते हैं आसमान के तारों को देखने के लिए, जहां ये दोनों एक दूसरे के साथ काफ़ी अच्छा क्वालिटी टाइम स्पेंड करते हैं। और इन दोनों का किस होने ही वाला था कि यूयू रुक जाती है, बिकॉज उसे अपने शॉप के लिए आइडिया आ गया था। और अब नेक्स्ट मॉर्निंग यूयू बहुत सारे पैम्पलेट पूरे सिटी में बंटवाती है, लेकिन अभी भी कोई शॉप नहीं आना चाहता था। और यही बात आकर तियाने बेली को बताता है, तो बेली अपने मोस्ट हैंडसम मैन के टाइटल का यूज़ करने का सोचती है यूयू की काम में मदद करने के लिए, बिकॉज अगर सिटी का सबसे हैंडसम लड़का शॉप में जाएगा तो बाकी लोग भी इन्फ्लुएंस होकर आएंगे। लेकिन हम देख पाते हैं ऑलरेडी बहुत से लोग आ गए थे तो यूयू के टैलेंट शो में पार्टिसिपेट करने के लिए। और यूयू बेली को बताती है टैलेंट शो में कोई भी हिस्सा नहीं ले रहा था, इसलिए मैंने वेन को बुलाया और वो तो टैलेंटेड है ही, जिसे देखकर बाकी लोग भी आ गए हिस्सा लेने के लिए। और बेली को वेन का फेस देखकर ही बड़ा गुस्सा आ रहा था और यूयू बोलती है मैंने आपके टाइटल का यूज़ इसलिए नहीं किया बिकॉज आप उस टाइटल को कुछ मानते ही नहीं थे, तो मैं भी फोर्स थोड़ी कर सकती थी। और इधर वेन अपने बेकरी में था जहां उसे यूयू का ख्याल आ रहा था और वो अपनी मॉम का क्लिप देखकर बोलता है मॉम फाइनली मुझे वो लड़की मिल गई जो मुझे पसंद है। और इसी के साथ इस पार्ट की एंडिंग हो जाती है।
There was a time when you had me falling to the ground, like a king without a crown. Whoa, why you make it hard?